गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम क्लास प्लस टू का चैप्टर Carboxylic acid का जो टॉपिक कर रहे थे, chapter aldehyde ketone carboxylic acid का, Carboxylic acid की physical properties discuss करेंगे। अगर हम फर्स्ट physical properties की बात करें तो फर्स्ट physical प्रॉपर्टी क्या है बेटा? Smell. Smell में वो क्या कहता है कि जो फर्स्ट थ्री एलिफेटिक एसिड है, फर्स्ट थ्री एलिफेटिक एसिड कौन से हैं? फॉर्मिक एसिड, एसिटिक एसिड और प्रोपेनोइक एसिड। वो कलरलेस होते हैं और उनकी पंजेंट Smell होती है। पंजेंट Smell मतलब बहुत ही तीखी Smell होती है और वो लिक्विड फॉर्म में होते हैं। और जो नेक्स्ट सिक्स एसिड है, नेक्स्ट सिक्स मतलब फर्स्ट थ्री कार्बन को छोड़ के जो नेक्स्ट सिक्स हैं वो फोर टू नाइन कार्बन है, वो कलरलेस ऑयली लिक्विड की फॉर्म में होते हैं और उनकी अनप्लीजेंट Smell होती है, मीन्स कि उनकी एक को, कोई भी पर्टिकुलर Smell नहीं होती। जैसे अगर हम एग्जाम्पल कंसिडर करें तो जो ब्यूटायरिक एसिड है, ब्यूटायरिक एसिड में फोर कार्बन होते हैं, उसकी जो Smell होती है वो कैसी होती है? रेनसिड बटर। रेनसिड बटर की जैसे आपके पास बटर ख़राब हो जाता है या फिर खट्टा हो जाता है तो उसमें से जैसी Smell आती है वैसी ही Smell ब्यूटायरिक एसिड की होती है। But the acid with a ten और मोर कार्बन एटम, अगर जिन Carboxylic acid में कार्बन टेन या टेन से ज़्यादा हैं वो कलरलेस वैस्की सॉलिड होते हैं, उनका कोई भी कलर नहीं होता और they are present in the form of a wax, जैसे वो सेमी सॉलिड फॉर्म में होते हैं और उनकी कोई भी पर्टिकुलर Smell नहीं होती। क्यों? Because of their low volatility. क्यों? क्योंकि वो इवेपोरेट नहीं हो सकते। वो किस फिजिकल स्टेट में होते हैं? वो सॉलिड फिजिकल स्टेट में होते हैं, इसी वजह से वो इवेपोरेट नहीं हो सकते। तो उनकी जो कलर है वो भी कलरलेस है और they are found in the presence of a wax. But most of the aromatic acids, aromatic acid क्या हुए, जिन Carboxylic acid में बेंजीन रिंग है, exist as a colourless solid, उनका कोई भी कलर नहीं होता, सॉलिड फिजिकल स्टेट होती है और कोई भी पर्टिकुलर Smell नहीं होती। सेकेंड physical प्रॉपर्टी है solubility. Solubility का बेटा आपने रूल किया हुआ है लाइक डिजॉल्व लाइक। अगर हम Carboxylic acid की बात करें तो Carboxylic acid एक पोलर कंपाउंड है तो उसकी solubility भी पोलर सॉल्वेंट में होगी। बट जो एलिफेटिक Carboxylic acid है अप टू फोर कार्बन वो मिसिबल होते हैं वाटर में due to the formation of a hydrogen bond. क्यों? क्योंकि वो ईजिली हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेते हैं। कैसे हाइड्रोजन बॉन्ड बनते हैं देखो, जैसे एक, एक Carboxylic acid है R C O double bond O O H, this is the one carboxylic acid and this one is the second carboxylic acid. तो फर्स्ट Carboxylic acid का एच सेकेंड वाले Carboxylic acid के ओ से जुड़ेगा तो वो क्या बना देंगे आपस में, इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो इस स्ट्रक्चर में जो भी ये डॉटेड लाइन शो करे हुई हैं ये इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग को शो कर रही हैं। This is the carboxylic acid and this is the water molecule. Water का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ। तो कैसे Carboxylic acid वाटर मॉलिक्यूल के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना रहा है, एक Carboxylic acid का एच वाटर मॉलिक्यूल का ओ आपस में इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाते हैं, जिसकी वजह से Carboxylic acid एसोसिएटेड फॉर्म में रहते हैं और वो वाटर में सॉल्युबल हो जाते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट क्या है, जो solubility है, हमने अभी बात करी थी बेटा अप टू फोर कार्बन तक की, फोर कार्बन के जो Carboxylic acid होते हैं वो वाटर में सॉल्युबल होते हैं। पर जैसे जैसे number of a carbon increase होता है उसकी solubility क्या हो जाती है, decrease. The solubility decrease as the number of a carbon atom increase. जैसे अगर हम बात करें पेंटेनोइक एसिड या फिर हेक्सेनोइक एसिड की, they are slightly soluble in a water, वो वाटर में अच्छी तरह से सॉल्युबल नहीं है। क्यों सॉल्युबल नहीं है? But the higher carboxylic acid, जैसे जैसे हमारे पास कार्बन का नंबर बढ़ेगा उनकी solubility वाटर में कम होती रहेगी। क्यों कम होती रहेगी? Due to the increased hydrophobic interaction of the hydrocarbon part. क्यों? क्योंकि आर पार्ट बढ़ रहा है, आर पार्ट आपको पता है वो क्या होता है, नॉन पोलर इन नेचर होता है, जो वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करता, तो उसको हम आर पार्ट को क्या बोल देते हैं, हाइड्रोफोबिक। मीन्स कि हाइड्रोफोबिक पार्ट बढ़ने से उसकी इंटरेक्शन वाटर के साथ कम हो जाती है। इसी वजह से with increase in a number of a carbon atom जो solubility है Carboxylic acid की वो डिक्रीज होनी शुरू हो जाती है। ऑन द अदर हैंड अगर हम बात करें बेंजोइक एसिड, जो एक सिंपलेस्ट एरोमेटिक Carboxylic acid है, वो इनसॉल्युबल है किसमें, कोल्ड वाटर में, but they are soluble in a hot water. वो कोल्ड वाटर में सॉल्युबल नहीं होता, बट वो हॉट वाटर में सॉल्युबल होता है। Since the non polar hydrocarbon part, अगर आर पार्ट बढ़ रहा है तो वो ओवरवे कर देता है the effect of the polar carboxylic acid part. इसी वजह से all the carboxylic acid are soluble in less polar solvent like benzene, ether and alcohol. With increase in a carbon atom, या फिर हम कह सकते हैं up to a four carbon atom, they will be behave as a non polar. और जब Carboxylic acid नॉन पोलर की तरह बिहेव होगा, जब कार्बन का मास ज़्यादा होगा, आर पार्ट ज़्यादा होगा, तो वो नॉन पोलर सॉल्वेंट में सॉल्युबल होंगे, जैसे बेंजीन, ईथर एंड अल्कोहल। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास बेटा physical प्रॉपर्टी है boiling point. अगर हम boiling point की बात करें तो Carboxylic acid का boiling point बाकी सारे फंक्शनल ग्रुप से ज़्यादा होता है जिनका कंपेरेबल मास होता है। जैसे आप एक एग्जांपल कंसिडर कर सकते हो, this is the acetic acid, this one is the propanol, this one is the propanal, this one is acetone and this one is a butane. These all five organic compound having a comparable molecular mass. Comparable molecular mass क्या है, जैसे इनका ऑलमोस्ट 60 और 58 है, तो हम इनको कंपैरिजन कर सकते हैं because they are a very near by to each other. अब boiling point की बात करें तो out of these five compound the carboxylic acid having a higher boiling point than alcohol. Alcohol के बाद एसीटोन आएगा, देन aldehyde और then butane. You can comparison with the help of this data. The boiling point of the acetic acid is a 391, propanol is 370, then aldehyde is a 322, then ketone is a 329 and then butane is a 309. तो हम बोल सकते हैं कि सबसे ज़्यादा boiling point किसका है, एसिटिक एसिड का, then alcohol, then acetone, then aldehyde और फिफ्थ नंबर पर क्या आ जाएगा आपके पास, ब्यूटीन। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ये दोनों ही क्या बनाते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाते हैं।
अब आउट ऑफ these two अगर हम कंपैरिजन करेंगे इनके फॉर्मूले की, तो आप यहाँ पे कंपैरिजन कर सकते हो, इसमें सी ओ ओ एच ज़्यादा रिएक्टिव ग्रुप है और इसमें ओ एच। हम ये भी कह सकते हैं कि इसमें दो इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है और इसमें वन है, तो इनका कंपैरिजन यहाँ से हो जाएगा। बट अगर हम एल्डिहाइड और ketone का कंपैरिजन करें इन अल्कोहल और Carboxylic acid के साथ, ये हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म नहीं करते, इनके बीच में डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शंस होती हैं। डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शंस की वजह से इनका जो boiling point है इन दोनों से कम होता है। और ब्यूटेन में कौन सी इंटरेक्शन होती है बेटा? वंडरवाल इंटरेक्शंस होती हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कुछ भी डिफरेंस नहीं होता। तो due to the van der Waals interaction वो सबसे वीक होती हैं as compare to this intermolecular hydrogen bonding and dipole dipole interaction. इसी वजह से इसका boiling point सबसे कम होता है। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास physical property है बेटा melting point. अगर हम melting point की बात करें तो हमारे पास जो melting point है वो रेगुलर पैटर्न शो नहीं करता। फर्स्ट टेन Carboxylic acid है जो अगर सी वन से लेके सी टेन तक है वो ऑसिलेशन और अल्टरेशन इफेक्ट शो करते हैं। अब ये ऑसिलेशन और अल्टरेशन इफेक्ट है क्या बेटा, इसको आप इस एग्जाम्पल से कंसिडर कर सकते हो। जैसे हमारे पास एक Carboxylic acid में even number of carbon atom है, इवन मतलब जैसे टू है, फोर है या फिर सिक्स है, एट है, अप टू टेन तक। तो इसमें कितने हैं, फोर है, वन टू थ्री फोर का Carboxylic acid है, इसको हम ब्यूटेनोइक एसिड कह सकते हैं। अगर हम इसको जिग जैग मैनर में अरेंज करते हैं तो दो ग्रुप, एक सी एस थ्री ग्रुप और एक Carboxylic acid ग्रुप, दोनों टर्मिनल पोजीशन पर हैं। टर्मिनल पोजीशन पर होने की वजह से ये क्लोजली फिट हो जाते हैं क्रिस्टल में। अगर let's suppose मैं इसको एक बॉक्स में फिट करना चाहूँ तो ये ईजिली फिट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसकी दोनों साइड टर्मिनल एंटी पोजीशन में होने की वजह से ये बॉक्स का में अच्छे से एक्वायर्ड हो जाती हैं, बॉक्स में अच्छे से फिट हो जाती हैं। तो इसी वजह से इनकी जो पैकिंग है वो क्लोज पैकिंग होगी, अच्छी पैकिंग होगी as compare to odd number of a carbon atom. इसी वजह से even number of a carbon atom का melting point ज़्यादा होता है as compare to odd. But odd हम कौन सा लेंगे, इससे प्रीवियस वन लेंगे कि नेक्स्ट वन लेंगे? इससे नेक्स्ट वन लेंगे। यानी कि फोर के बाद हम जो ओड वन कंसिडर करेंगे वो हम फाइव कार्बन कंसिडर करेंगे। अगर let's suppose आप सिक्स कार्बन का इवन ले रहे हो तो आप सेवन कार्बन के ओड से इसको कंपैरिजन कर सकते हो। और ओड में अगर आप देखो, जब हम odd number of a carbon atom को जिग जैग मैनर में अरेंज करते हैं तो जो सी एस थ्री और सी ओ एच ग्रुप है वो सेम साइड आते हैं। सेम साइड आने से वो क्रिस्टल में अच्छी तरह से फिट नहीं हो सकते, इसी वजह से इनका melting point क्या है, लो है। तो आप अप टू टेन कार्बन तक इस अल्टरेशन और ऑसिलेशन इफेक्ट के बेस पे melting point को एक्सप्लेन कर सकते हो। बट जब Carboxylic acid में नंबर ऑफ कार्बन एटम बढ़ जाते हैं तो उसको आप एक्सप्लेन करोगे on the basis of a van der Waals force of a attraction. तो यहाँ पर उन्होंने शो किया है कि जो melting point है एलिफेटिक एसिड का, जिनमें मोर देन टेन कार्बन है, वो ऑसिलेशन इफेक्ट शो नहीं करते। The melting point and the boiling point of aromatic acid, अब वो एरोमेटिक एसिड का बता रहे हैं जिनमें बेंजीन रिंग है। एरोमेटिक एसिड को आप बेंजोइक एसिड कंसिडर कर सकते हो, उसका मेल्टिंग और boiling point हाइयर होता है than aliphatic acid of a comparable molecular mass. क्यों? जो प्लेनर बेंजीन रिंग है एसिड में can pack more closely in the crystal lattice and zigzag structure of a aliphatic acid. तो वो क्या कह रहे हैं कि जो एरोमेटिक एसिड है उनमें जो बेंजीन रिंग है वो एक प्लेन में होने की वजह से उसकी पैकिंग अच्छी हो सकती है as compare to aliphatic group जब वो जिग जैग मैनर है। जिग जैग मैनर में थोड़ी सी मुश्किल होगी, जबकि ये एक स्ट्रेट प्लेनर स्ट्रक्चर है तो it can easily fit in a crystal lattice. अगर ये ईजिली फिट हो जाएगा तो इसका melting point ज़्यादा है as compare to aliphatic. Aliphatic चाहे कोई भी हो बेटा, चाहे इवन नंबर हो चाहे वो ऑड नंबर हो, एरोमेटिक का ज़्यादा होगा melting point as compare to aliphatic. तो this is all about the physical property of a carboxylic acid. With that we will finish the physical property and next chemical property we will discuss in a next video. Thank you.